देखिए, जो फ्राइड फ़ूड आइटम्स होते हैं या जिसे हम देसी भाषा में कहते हैं तला गला खाना, तो ये हमारे भारतीय संस्कृति का एक अभिन्न भाग रहा है, है कि नहीं? मतलब अगर आप वेस्टर्न वर्ल्ड और इंडिया को कंपेयर करें तो विदेशों में लोग तला गला या फ्राइड कम खाते हैं। चलो बर्गर खाते हैं, पिज़्ज़ा खाते हैं, पर हमारे यहाँ हम लोग पसंद करते हैं कचौरी, समोसा, भजिया, वड़ा पाव, इज़न्ट it? लेकिन देखिए, अगर अच्छे तेल में अच्छी जगह वो बन रहा है तो वो आपके हेल्थ को कोई इतना बड़ा नुकसान नहीं पहुंचाएगा। डेफिनेटली कोलेस्ट्रॉल तो बढ़ाएगा ही, हार्ट को ख़तरा है, आपका वेट बढ़ाएगा, लेकिन ऐसा कोई जीवन या मरण का सवाल नहीं आएगा। लेकिन अगर आप कोई ऐसा फ्राइड आइटम खा रहे हैं जिसमें तेल को बार-बार लगातार वो लोग प्रयोग कर रहे हैं, तो इससे बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर जो भैया हैं जो भजिए बना रहे हैं या कुलचा बना रहे हैं या भटूरा बना रहे हैं या समोसा, कचौरी, वड़ा पाव, जो भी चीज़ बना रहे हैं, और अगर वो तेल को बार-बार लगातार यूज़ करते जा रहे हैं तो इससे उनको तो फ़ायदा होगा, पर आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। अगर आप जानना चाहते हैं कि क्या नुकसान हो सकता है तो आपको एक ही चीज़ करनी है, वो है आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए, तेल जो है इसको एक ही बार प्रयोग करना चाहिए। बाहर की क्या बात करें, हमारे घर में भी समझो कि मम्मी जी पूरियाँ बना रही हैं, पूरी बन गया, उसका जो तेल बच गया उसमें दूसरा कुछ फ्राई कर ले रहे हैं, उसी तेल से दाल पे बघार लगा दे रहे हैं, कैसे भी करके उस तेल को बार-बार प्रयोग कर रहे हैं, जो कि बहुत ही गलत है। गलत क्यों है बताऊं? जो फैट्स रहते हैं तेल के अंदर, जो कि ओके है आपके हेल्थ के लिए, इतने ख़राब नहीं है, अच्छी क्वालिटी के फैट्स रहते हैं। अगर उस तेल को हम बार-बार यूज़ करेंगे, बार-बार गर्म करेंगे, एक टेम्परेचर से ज़्यादा गर्म करेंगे, तो ये फैट्स जो है ट्रांस फैट्स में बदल जाएंगे। ये ट्रांस फैट्स जो है आपके हार्ट के लिए बहुत ही ख़राब होता है, आपके हार्ट में ब्लॉकेज पैदा कर सकता है, हार्ट अटैक आपको आ सकता है। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि कभी भी तेल को बार-बार लगातार प्रयोग नहीं करना है। ऐसी दुकानों पे जाना बंद कर देना है जहाँ पे तेल बार-बार लगातार प्रयोग होता है। देखिए, फ्राइड फूड जो फ्राइड फूड जो होता है इसकी तलब लगती है। जैसे मेरे घर पर जो बच्चे हैं वो घर से निकलते हैं मेरे साथ और वड़ा पाव की दुकान कहती है, अरे वड़ा पाव खाएँगे, वड़ा पाव खाएँगे। वो खुशबू से रुक ही नहीं सकते हैं। या हमारे यहाँ सेव उसल मिलता है, अरे सेव उसल, जो भी भटूरा, रुक ही नहीं सकते। जब खुशबू आती है, बड़े बड़े लोग नहीं रुक सकते हैं साहब। बड़े बड़े लोगों के डाइट प्लान टूट गए इस खुशबू के कारण। लेकिन आपने देखा होगा कि कोई दुकान से आप जा रहे हैं तो ऐसी तेल की खुशबू आ रही है या बदबू आ रही है जिससे आपको एकदम झन्नाटी पैदा हो रही है। ऐसी दुकान पे बिल्कुल भी नहीं जाना है। आपको तेल के कलर को देखना है, जिस तेल में वो फ्राई कर रहे हैं, अगर वो थोड़ा डार्क हो गया है तो ऐसी दुकान से आपको बिल्कुल भी नहीं खरीदना चाहिए। गवर्नमेंट नॉर्म्स के हिसाब से तेल को बार बार यूज़ करना लॉ के भी खिलाफ है। अगर कोई भैया जो दुकानदार हैं वो बना रहे हैं भजिया या भटूरा और तेल को बार बार यूज़ कर रहे हैं, आप उनकी रिपोर्ट भी कर सकते हैं। और देखिए, अगर ये तेल जो बार बार यूज़ हो रहा है, इसको आप प्रयोग करेंगे, इसको आप खाएंगे तो आपको कील मुहासे एक्ने भी निकल सकता है, स्किन रैशेज निकल सकते हैं, स्किन पे रिएक्शन आ सकता है, सफ़ेद दाग आपको आ सकते हैं। जिनका हाई ब्लड प्रेशर है उनका ब्लड प्रेशर भी बढ़ सकता है। डायबिटीज़, जो लोग डायबिटीज़ से जिनको प्रॉब्लम है, मतलब मधुमेह की प्रॉब्लम है, उन लोगों को तो तला गला खाना ही नहीं चाहिए। चलो खा भी लिया it's okay, लेकिन अगर वो ऐसा बार बार वाला फ्राइड वाला जो खा लेंगे तो बहुत ही ख़राब हो सकता है। तो इसलिए जब भी आप फ्राइड फूड खाएं, चाहे समोसा खाएं, कचौरी खाएं, भटूरा खाएं, वड़ा पाव खाएं, सेव उसल खाएं, कुछ भी खाएं, उससे पहले वो भैया से आप पूछ लीजिए कि तेल कब आपने डाला है। ज़रूर पूछ लीजिए, बताएंगे ज़रूर आपको। और तेल को अपनी आंखों से देखिए कि तेल का कलर क्या है। ट्रांस फैट अगर आप लेंगे ना तो ये कार्सिनोजेनिक भी है। लॉन्ग टर्म तक आप ले सक लेते जाएंगे तो ये कैंसर प्रोड्यूसिंग है। तो इतनी बड़ी डिजीज़ आप चाहेंगे नहीं कि आप जीवन में निमंत्रित करें या आमंत्रित करें, है कि नहीं? इसलिए आपको ध्यान रखना है कि जब भी फ्राइड फूड, एक तो फ्राइड फूड को अवॉइड करना है, और फिर भी अगर आपको तलब है, आप एडिक्टेड है, आप छोड़ ही नहीं सकते, मौसम बहुत अच्छा है, बारिश गिर रही है, कुछ भी है, भजिया खाना है, तो आप ज़रूर ज़रूर तेल को देख लीजिए पहले जहाँ फ्राई हो रहा है। ऐसे रेस्टोरेंट्स में खाइए मत जहाँ अंदर बन के आ रहा है, वो तो क्या तेल यूज़ कर रहे हैं आपको मालूम ही नहीं है, है ना? तो मेरा इस वीडियो का यही ध्येय था कि मैं आपको एक बहुत बड़े ख़तरे से बचा सकूं। अगर आपको अच्छा लगा हो इन्फॉर्मेशन तो आप वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को हिट करिएगा और अपने फ्रेंड्स से शेयर भी करिएगा। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।